ब्रीज मोहन योग केंदर में आप सबको मैं एक बार पुना प्राता भेला में स्वागत करते हैं और अपने योग कक्षा में आये हुए सभी साधक साधिकाओं की ओर से पूरे देशवासियों को हम दिपावली का, छट का, धन तेरस का, चित्रगुप्त पूजा का, कुबर्धन पूजा का, गंगाश नान का अगरिम सुब कामना देते हुए और आज धन तेरस है और धन तेरस के परोपर आज मैं धन तेरस पर धनमंतरी भगवान का जन्व हुआ था और उन्होंने जो समुद्र का मन्थन हुआ था उसमें से जो पवित्र कलश आये थे उसमें कैसे आरोग के परदान किया जाए कहा जाता है कि त्रिफला, आवला, हरण और बहेडा को लेकर के वाये थे और इसलिए उनको त्रिफला आज पुरे दुनिया में चर्चित है तो भगवान धर्मंतरी को जो वैदों के वैद कहा जाता है उनको हम नमन करते हैं, पढाम करते हैं और हम आज आपको कब्ज ना सक, कैसे कब्ज को जड़ से मिटाया जाए कैसे पेट को डिटॉक्स किया जाए, कैसे सरीर को रोग रहित किया जाए, वो आज मैं कुछ अभ्यास दिखाने जा रहा हूँ तो जब धर्वंतरी भगमान का हमने नाम लही लिया है, और उन्होंने जो आवला हरण बैडा को लेकर के धर्ती पर आया और पूरे सरीर को स्वस्थ बनाने के लिए सकती है उसमें, तो आज मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगा, करते रही अभ्यास को कि रात को क्या करना है कि त्रिफला चूर्ण को आधा लीटर पानी में उसको फूर्णे के लिए डाल देजे, सुबा उसको मसल देजे, चूर्ण है तो अच्छा है, यदि त्रिफला खड़ा है तो कूट करके उसमें डाल देजे, और उस पानी को सुबा हमें छान करके पी यक्ताणासन और कटी संचालानासन ये तीन अभ्यास आपको तीस-तीस वार सुबा सुबा करना है सौच जाने से पहले यानि लेटिन जाने के पहले ही करना है तो मैं दिखा रहा हूँ कैसे करना है दोनों पैर आपके आपस में सटे हुए हूं पूरा सरीर उपर की तरफ हतेल को उपर खिचिए आपको उदर यानि पेट खिचता हुआ मसूस हो रहा होगा दोनों एडिया जमीन से उठ जाती है पैर कभार आपके दस्व अंगोलियों पर पुरा खिचिए उपर अप एंड डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन इसको बीस बार कर ल यानि यूँ कहें कि दसो साल बीसो साल का जिनका पुराना से पुराना कभज है वो कभज ठीक हो जाएगा पेट साफ होगा खुल करके होगा दूसरा अप्यास तिरियक ताडासन पैरों को खेल दीजिए कम से कम दो से ढ़ाई फिट की दूरी और वही ताडासन का भ्यास को अब सामने से नहीं, अब साइड में कर रहे हैं, बहुत बढ़िया अभ्यास किया जा रहा है, बस आख बंद कर लीजिये, और धर्मंतरी भगमान का नाम लीजिये, क्योंकि सरीर को स्वस्त बनाना है, तो धर्मंतरी भगमान का नाम लीजिये, उनकी पूजा करिये, और उनके बताये हुए मार्क पर चलिए तो धन तेरस हो जाएगा इधर पता नहीं कहां से लोटा थाली खरिदने की परंपरा लोगों ने शुरू कर दी अरे धरवंतरी भगवान का जनम हुआ तो उनी के नाम पर धन तेरस होता है अब लोग भुला गए क्योंकि उनको तो पाखंड ब नहीं याद है मैं पूछी लेता हूँ छोटी नाम सुनी थी कभी क्या थे वो बताईए ये हमारे छोटे छोटे देश के बच्चे है धन तेरस हो रहा है अब पता चला है कर लोटा लेलो चमच लेलो सब जान रहा है अज इनके नाम पर धन तेरस हो रहा है उनके बारे में क आमला, हरण और बहेडा, तीनों का सेवन आप जीवन बर करिये, कभी भी बीमार नहीं पड़ियेगा, कोई रोग हो नहीं हो, बड़ी खुब सुरत फल है वो, तीन फल एक साथ खीचिया वराओ हाथ को, पानी त्रिपला का पीकर, लेटिन जाने के पहले, सौच जाने के पहल ये अभ्यास 30-30 बार करना है, तो मुटापा भी जड़ जाएगा फिरी में, अब पेट भी जड़ जाएगा, गंदगी बाहर, अब लोगों को मैं क्या समझाओं, कलास में जो संख्या भरी रहती थी, लोग सफाई करने के चकर में नहीं आ रहा है, कहार रहा है, बाबा, त ये तुखा तक आए भाई, आतर रात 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 सफाई चरत क्या सफाई कर रहे हो जी, अपने सरीर की सब पेट साफे नेके हो, कब जी हुआ है, अगर पोचाता, क्या फाइदा, तो आईए अपने सरीर की सफाई करी आज धन्तेरस पर, अब इसका तीसरा व्यास करिए, दो पेर फेला लेजे, दोनों हाथ एकदम सिधा सिधा रहेगा, सरीर एकदम सिधा किवल कमर से ट्विस्ट करा रहे हैं, घुमा रहे हैं, गर्दन भी पीछे की तरफ, के हुनी आईदम सिधी हो, तनी हुई हो, खीचिये, कम से कम, पंदरा बार बाएं, पंदरा बार ना हैं, मैं को कितना ला बताओं, पेट साफ, सारी गंदगी खतम, और फैट भी चला जाएगा, त्रिफला का पानी पीजिए, और एक और चीज़ में बता दो, त्रिफले के पानी को मुह में ताजा पानी भरके, सुबा सुबा आँख पर छोपा मारिएगा, तो आँख भी आपकी ठीक रहेगे, आँख के रोसनी भी आपके ठीक रहेगे, गुमाई, बहुत सुन्दर, एक दम हाँ तना हुआ, और इसका सौट नाम हम लोगों ने रखा है, टी, टी और के, यानि तडासन, तिर्यक तडासन, और कटी संचालानासन, जब तीस तीस बार तीनों अभ्यास करि ठीक रहेगे, तो आपको कम से कम दस मिनट लग जाएगा, दस मिनट लगेगा, तो आपको जोर से सौच महसूस होगा, अब परदास नहीं होगा, अब सीधे बात्रूम जाएए, ट्वाइल जाएए, और एक मिनट भी नहीं लगेगा, लेट इन किलियर, यहां क्या हो रहा ह लोग एक ए घंटा बातरूम में भी पेपर पढ़ रहा है जी, इधर नाया एक बेक्ती आये, बबा बोले, बेट खराब है, मैं बहुत एक ए घंटा इंतजार करना पढ़ता है बातरूम में, तो मैं पेपर लेके ही चला जाता हूँ, और पेपर पढ़ते रहता हूँ, और ब दूबा त्रीपला का पानी पीजिए, और तीस-तीस बार ताडासन, तिर्यक ताडासन, और कटी संचाला नासन अभ्यास कर लीजिएगा, आपकी सारी बिमारियां दूर, यानि पेट सफा, तो सब रोग भी खतम हो जाएगा, तो एक बार ब्रीज मोहन यूग चैनल को सब् सब्सक्राइब, लाइट, कमेंट्स, शेर जरू करिएगा, और ध्यान दूर।